हेलो फ्रेंड्स, krishna ki Rasoi में आज आपका स्वागत है। आज हम बना रहे हैं dahi pyaj की बहुत ही स्पेशल और चटपटी सी सब्जी। अगर आपके घर में कोई सब्जी नहीं लाई हुई और आपको समझ नहीं आ रहा कि क्या बनाएं, तो आप ये dahi pyaj ki sabji ज़रूर ट्राई करना। मेरी गारंटी है, अगर आप एक बार ये dahi pyaj ki sabji बना लोगे तो आपके घर में रोज़ इसी सब्जी की डिमांड होगी। इस चलिए Recipe स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने छोटे वाले साबुत प्याज लिए हैं और इनमें फोक से इस तरह से छेद कर लेना है ताकि मसाला अंदर तक चला जाए और प्याज अंदर तक अच्छे से पक जाए। क्योंकि मैं प्याज को काटूंगी नहीं, ये छोटे वाले प्याज है तो इनकी साबुत प्याज की सब्ज़ी बनाऊंगी। इसकी जगह आप बड़े वाले प्याज भी यूज कर सकते हैं, उनको बड़े साइज में काट के अगर सब्ज़ी बनाएंगे तो वो भी इतनी ही टेस्टी बनेगी। मैंने छोटे वाले प्याज लिए हैं, आप इसकी जगह बड़े वाले प्याज भी यूज कर सकते हैं। दूसरी तरफ गैस पे मैंने रखी है कढ़ाई। कढ़ाई में दो चम्मच सरसों का तेल डाल लिया है। ऑयल को हमें अच्छे से गर्म कर लेना है। ऑयल गर्म होने के बाद में इसमें मैंने एक दालचीनी का टुकड़ा, एक चम्मच जीरा, एक चम्मच राई और बारीक कटी हुई दो हरी मिर्च ऐड की है। हरी मिर्च हमारी अच्छे से पक रही है, तब तक हम तैयार करते हैं सूखे मसाले। एक चम्मच नमक, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, दो चम्मच धनिया पाउडर और दो बड़ी चम्मच दही ऐड किया है और आधी कटोरी के करीब, छोटी कटोरी करीब पानी ऐड करके और मसाले को अच्छे से हमें दही में और पानी में मिक्स कर लेना है। देखिए इसी तरह सारे सूखे मसाले को अगर हम घोल के और सब्जी बनाएंगे तो बहुत ही अच्छी सब्जी बनेगी और मसाले जलेंगे भी नहीं। हरी मिर्च पक चुकी है। पकने के बाद में इसमें जो हमने मसाले को घोल बना के तैयार किया है वो डाल देना है और ध्यान रहे इसे चलाते हुए पकाना है मसाले को, क्योंकि हमने इसमें दही ऐड किया है। अगर आप छोड़ देंगे तो दही फट जाएगा, इसलिए आपको इसे चलाते हुए मसाले को अच्छे से दो से तीन मिनट के लिए पका लेना है। तब तक पकाना है जब तक मसाले से ऑयल अलग ना हो जाए और मसाला हमारा पक्के और जालीदार ना दिखने लग जाए, तब तक इस मसाले को अच्छे से पका लेना है। अगर आप इस तरह से सब्जी बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी और परफेक्ट सब्जी बनके तैयार होगी। अब देखिए मसाला पकने के बाद में इसमें मैंने ऐड किए हैं जो प्याज तैयार करके रखे थे वो। आप इसकी जगह बड़े साइज वाले प्याज को बड़ी-बड़ी साइज का काट के और वो इसमें यूज कर सकते हैं। देखिए प्याज को ऐड करने के बाद में इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि प्याज के अंदर तक मसाला चला जाए और ढक्कन लगा के मीडियम फ्लेम पे दो से तीन मिनट के लिए पक पकने देना है। देखिए प्याज हमारे पक रहे हैं, तब तक दूसरी तरफ मैंने एक कटोरी के करीब दही लिया है। दही को हमें अच्छे से इस तरह से फेंट लेना है। देखिए दो से तीन मिनट के बाद प्याज हमारे करीबन आधे स्टेज तक पक चुके हैं। अब इसमें हम डालेंगे जो हमने फेंट के रखा था वो दही। दही ध्यान रहे पहले हमें नहीं डालना है, जब आधे प्याज पक जाए तब इसमें दही ऐड करना है। और अब आपको मेन इसमें यही ध्यान रखना है कि छोड़ना नहीं है, चलाते हुए अच्छे से इसको दही के साथ ही इसे पकाना है। अगर आप छोड़ देंगे तो दही फट जाएगा और सब्ज़ी अच्छी नहीं बनेगी, इसलिए आपको चलाते हुए दो से तीन मिनट तक इसे अच्छे से पका लेना है। बाद में आप उसे छोड़ सकते हैं, क्योंकि अगर आप दही डालते ही इसे छोड़ देंगे तो दही फट जाएगा, इसलिए दही को ऐड करते ही आपको इसे चलाते हुए दो से तीन मिनट के लिए पकाना है। देखिए इसी तरह से। तब तक फ्रेंड्स आप हमारे चैनल पे नए हैं तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना, बेल आइकन को ज़रूर दबाना ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। और चैनल पे नए हैं तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना और मेरी Recipe आपको कैसी लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताना। देखिए इसी तरह से मिक्स करते हुए मैंने अच्छे से पका लिया है। अब इसे ढक्कन लगा के दो मिनट तक पकने के लिए छोड़ देते हैं। देखिए तैयार है हमारी ये dahi pyaj की स्पेशल और चटपटी सी सब्जी। देखते ही मुंह में पानी आ जाए, इतनी ये टेस्टी हमारी सब्जी बनके है तैयार। इस सब्जी के सामने रेस्टोरेंट की सब्जियां भी फेल हो जाएगी, इतनी टेस्टी सब्जी बनती है। आप ज़रूर ट्राई करना। देखिए देखने से भी आपको पता चल रहा होगा ये सब्जी कितनी लाजवाब और टेस्टी बनी होगी। आप ज़रूर ट्राई करना और मेरी Recipe आपको कैसी लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताना। देखिए है ना बहुत ही स्पेशल और टेस्टी ये dahi pyaj ki sabji. अगर आप इस तरह से dahi pyaj ki sabji बनाएंगे तो आपके घर में डेली इसी सब्जी की डिमांड होगी। अब इसमें लास्ट में मैंने ऐड की है कसूरी मेथी। इससे सब्जी का टेस्ट और भी दुगुना हो जाता है और इसे भी अच्छे से मिक्स करके और तैयार है हमारी ये dahi pyaj ki sabji. मैंने छोटे वाले प्याज से, साबुत प्याज से बनाया है। आप बड़े वाले प्याज को बड़ी साइज में काट के ये सब्जी बना सकते हैं, टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं आता। देखिए दिखने में जितनी अच्छी लग रही है उससे कई गुना ज़्यादा ये खाने में अच्छी है। इसे आप पराठा, चावल, पूरी के साथ किसी के भी साथ खा सकते हैं। देखिए कितनी हमारी टेस्टी और लाजवाब सब्जी है बनके तैयार। मैंने इसके साथ बनाए पराठे। चलिए तैयार है हमारी ये dahi pyaj ki sabji पराठे। आप भी ज़रूर ट्राई करना और मेरी Recipe आपको कैसी लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताना। इस सब्जी में ना तो ज़्यादा कोई सामान यूज होता है और ना ही ज़्यादा टाइम लगता है। अगर आपके कभी घर में सब्जी नहीं लाई हुई तो आप ये सब्जी ज़रूर ट्राई करना। मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।